जी हां दोस्तों हम लोग अभी घुमने के लिए निकले हैं आपको अभी मैं रेलवे इस्टेशन दिखाऊंगा पूरी का रेलवे इस्टेशन बहुत ही सुन्दर रेलवे इस्टेशन है यहां आप देख सकते हैं अभी घुमने के लिए निकले हैं बहुत मजा आ रहा है पू यह रेल्वेई स्टेशन का बाहर का नजारा है यह रेल्वेई स्टेशन का बाहर का नजारा है देख सकते हैं कितना जबर्जस और कितना अच्छा रेल्वेई स्टेशन है जैसे नाम है वैसे यह रेल्वेई स्टेशन को भी बनाया गया है कितना मनमोहक कितना सांदार कितना स गूमने के लिए निकले हैं रेलवेई स्टेशन आये हुए हैं अभी गूमने के लिए पूरी घूम रहे हैं अभी बहुत ही अच्छा लग रहा है और यह है रेलवेई स्टेशन का पार्किंग एरिया यह है रेलवेई स्टेशन का पार्किंग एरिया और इधर से आप रेलव प्रती तिरंगा जंडा जो यह देखिए यहां कैसे हवा में लहर रहे हमारा जंडा हमेशा हमारा जंडा उच्छा रहे हमारा जी हां दोस्तों यहां से हम लोग अभी यह बस सिस्टेंग की ओर जा रहे हैं जी हां दोस्तों हम लोग अभी बस सिस्टेंग की ओर जा रहे हैं बहुत मजा आ रहा है पूरी घुमने में मजा ही मजा है और यहां वाक्य में बहुत पूदा रहा हैं तो आप जैसे की देख रहे हैं हम लोग बहुत खुस हैं यहां अभी हम लोग रेल्वेई स्टेशन आपको दिखाए और यहां से हम लोग अभी बस इस्टेन की ओर जा रहे हैं तो अगर पूरी घुमना आना चाहते हैं आप तो मेरा जो वीडियो है उसको जरू सब्सक्राइब करें कि यहां दोस्तों हम लोग बस इस्टेन पहुंचने ही वाले हैं आज पूरी का बस इस्टेन आपको दिखाएंगे और कि की अवाई है कि यहां दोस्तों आप देख सकते हैं यहां दोस्तों आप देख सकते हैं बस इस्टेन का यह लाइब नजा रहा बस दिखा यह पूरी का बस इस्टेन है पूरी इस्टेट का बस इस्टेन जी यहां दोस्तों हम लोग बस इस्टेन पहुंच गए यहां आप देखिए रेलवे इस्टेशन और बस इस्टेन की दूरी 1.5 किलो मीटर है और यहां से हम आपको हमारा वीडियो अगर लाष्ट तक देखते रहेंगे तो मचली मारकेट भी ले चलेंगे जहां सुखा सुखा मचली मिलेगा पराउन मिलेगा सुखा केकड़ा मिलेगा दोस्तों मेरा वीडियो सब्सक्राइब ने किये हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें यह है बस इस्टेन बस इस्टेन से हम लोग अभी एगजिट हो रहे हैं और पता नहीं हम लोग भी ने ने हैं तो हमारे पास एक टिवा है और कौन सा मार्केट पहुंचे समझ में नहीं आ रहे हैं बस हम लोग घुमते जा रहे हैं घुमते जा रहे हैं अच्छा यह बस इस्टेन के जो बाहर में रोड है उसमें पहुंच गए देख सकते हैं दोस्तों कितने यहां कितने लोग आते हैं यहां पूरी दर्शन के लिए कितने लोग आते हैं पूरी घुमने के लिए कितने लोग आते हैं यहां देख सकते हैं आप भीड भीड देखिए दोस्तों